हेलो एवरीवन, आप सभी का Ankush Academy में स्वागत है और मैं प्रियंका। आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे और आपकी एग्जाम की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। आजकल बहुत सारे वैकेंसी आने वाली है, जो भी स्टूडेंट इसकी तैयारी कर रहे हैं, कोई भी कंपटीशन का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो जीके जीएस और ख़ासकर अगर जो स्टूडेंट झारखंड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और बेल आइकन को दबा के रखिएगा, जो भी वीडियो अपलोड होगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। आज का जो क्लास है वो साइंस का क्लास है। आज हम लोग जानेंगे साइंस में मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन 80 क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कोई भी एग्जाम होता है उसमें साइंस से 20 से या 25 क्वेश्चन साइंस से पूछा ही जाता है। बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि हम साइंस का सब्जेक्ट, जो साइंस सब्जेक्ट है उसकी तैयारी कहाँ से करें। अगर जो तैयारी करने के लिए सबसे अच्छा जो बुक माना जाता है वो या तो फिर लूसेंट या फिर railway सामान्य विज्ञान जो स्पीडी का आता है। ये दोनों बुक मेरे लिए, मेरे अनुसार बहुत ही अच्छा बुक है, क्योंकि मैं भी बहुत सारे कंपटीशन का एग्जाम देती हूँ तो जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं सारा बुक से ही पूछे जाते हैं। इस बुक को अच्छे से कवर कर लीजिएगा तो आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो चलिए हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। Question number one, question number one में है रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? तो रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? हेनरी बेकुरल ने। तो इसका जो आंसर होगा वो डी होगा। और ये जो हेनरी बेकुरल थे वो फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे। कौन थे? फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे। तो ए का answer D. Question number two, question number two, antiseptic surgery का सूत्रपात किसने किया था? तो जॉफेस लिस्टर ने। तो टू का जो आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर थ्री, 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो सबसे पहले क्वेश्चन इसी में बन गया कि परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन कब किया गया था? 1948 में। तो इसके अध्यक्ष थे होमी जहांगीर भाभा। थ्री का answer C. Question question number four है कि ई बराबर एम सी स्क्वायर का प्रतिपादन किसने किया था? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका जो आंसर होगा अल्बर्ट आइंस्टीन ने। फोर का answer A. Question number five, सापेक्षता का सिद्धांत दिया था, किसने दिया था? तो आइंस्टीन ने। तो फाइव का जो आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो कहाँ पे है? तो ये बेंगलुरु में है। तो सिक्स का जो आंसर होगा A. Question number seven, Chandrasekhar Venkata Raman को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो 1930 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। किस क्षेत्र में? तो भौतिक क्षेत्र में। तो सेवन का answer B. Question number eight, परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? तो रदरफोर्ड ने। तो ए का एट का answer A. Question number nine, सूर्य के द्रव्यमान के 1.4 गुने के द्रव्यमान को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो चंद्रशेखर सीमा कहा जाता है। तो नाइन का जो आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर टेन, क्रेस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? तो जगदीश चंद्र बोस ने। तो टेन का जो आंसर होगा A. Question number eleven, the history of Hindu science किसकी अनुपम कृति है? तो ये जो कृति है मेघनाद साहा की है। तो इलेवन का answer D. Question number twelve, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो एडवर्ड जेनर ने। एडवर्ड जेनर के द्वारा ही चेचक के टीके की खोज की गई थी। तो ट्वेल्व का जो आंसर होगा वो सी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किसने बताया पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है? तो ये किसने बताया था? आर्यभट्ट ने। तो थर्टीन का जो आंसर होगा वो A. Question number fourteen, neutron की खोज किसने की थी? तो जेम्स चैडविक ने। तो फोर्टीन का answer A. Question number fifteen, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो जॉन डाल्टन ने। तो फिफ्टीन का answer B. Question number sixteen, the origin of species किसकी रचना है? किनकी रचना है? तो चार्ल्स डार्विन की ये रचना है। तो सिक्सटीन का जो आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ये आप लोग सब कोई जानते होंगे। इसका आंसर डी, 28 फरवरी को मनाया जाता है। Question number eighteen, question number eighteen, hydrogen को तत्व के रूप में खोज किसने की? तो हेनरी कैवेंडिश ने। तो 18 का answer C. Question number 19, रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? विलियम हार्वे ने की थी। तो 19 का जो आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर 20, एक्सरे की खोज किसने की थी? तो एक्सरे की खोज डब्ल्यू सी रोस्टजोन ने की थी। तो ट्वेंटी का जो आंसर होगा बी होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, गति के जड़त्व नियम को किसने प्रतिपादित किया? तो ये गैलीलियो ने। तो ट्वेंटी वन का जो आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, गति के नियम किसने दिया था? तो ये न्यूटन ने दिए थे। तो ट्वेंटी टू का answer A. Question number twenty three, Bharat का बर्ड्समैन किन्हें कहा जाता है? तो डॉक्टर सलीम अली को भारत का बर्ड्समैन कहा जाता है। तो ट्वेंटी थ्री का answer C. Question number twenty four, आनुवंशिकी कोड की खोज किसने की थी? तो इसकी जो खोज है हरगोविंद खुराना ने की थी। तो ट्वेंटी फोर का answer D. Question number twenty five, telescope का निर्माण किसने किया था? तो गैलीलियो ने किए थे टेलीस्कोप का निर्माण। तो ट्वेंटी फाइव का answer D. Question number twenty six, lysosome की खोज किसने की थी? तो इसकी जो खोज की थी सी डी दुबे ने की थी। तो ट्वेंटी सिक्स का answer B. Question number twenty seven, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये डार्विन ने दिया था। प्राकृतिक चयन का सिद्धांत डार्विन ने दिया था। ट्वेंटी सेवन का answer A. Question number twenty eight, lichen की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो इसकी खोज तुलासने ने की थी। तो ट्वेंटी एट का answer D. Question number twenty nine, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? तो सर्वप्रथम जीवाणु का जो पता लगाया था ल्यूवेन हॉक ने लगाया था। तो ट्वेंटी नाइन का answer B. Question number thirty, penicillin की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। तो थर्टी का answer A. Question number thirty one, कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो कोशिका शब्द का प्रयोग रॉबर्ट हुक ने किए थे। तो थर्टी वन का answer A. Question number thirty two, insulin की खोज किसने की थी? तो वेटिंग एवं वेस्ट ने इंसुलिन की खोज की थी। तो थर्टी टू का answer B. Question number thirty three, gamma किरणें की खोज किसने की थी? इसकी जो खोज की थी वो डी पॉल वियार्ड ने, पॉल विलार्ड ने। तो थर्टी थ्री का answer D. Question number thirty four, rabies के टीके की खोज किसने की थी? तो इसकी टीके की खोज किसने की थी? लुइस पास्चर ने। तो थर्टी फोर का जो आंसर होगा वो बी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, प्राकृतिक वरण नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो ये चार्ल्स डार्विन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। तो थर्टी फाइव का answer C. Question number thirty six, oxygen की खोज किसने की थी? तो ऑक्सीजन की खोज सीले एवं प्रिस्टले ने की थी। तो इसका जो आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? इसके आविष्कारक कौन थे? तो न्यूटन। थर्टी सेवन का जो आंसर है वो बी है। इसी में फिर जानेंगे टेस्ट नंबर टू। तो आप इसको अच्छे से देखिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। फिर इसमें क्वेश्चन नंबर वन है कि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, ये कहाँ? तिरुवनंतपुरम में। तो इसका जो आंसर होगा ए होगा। क्वेश्चन नंबर टू, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो माइकोलॉजी। कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी कहलाता है। टू का answer A. Question question number three, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? न्यूमिस्मेटिक। तो न्यूमिस्मेटिक कहलाता है। तो थ्री का जो आंसर होगा वो डी होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये जो जीव विज्ञान केंद्र है वो हैदराबाद में है। फोर का answer A. Question number five, centre for DNA fingerprint and diagnostic अवस्थित है, ये कहाँ स्थित है? तो ये हैदराबाद में। तो फाइव का जो आंसर होगा वो डी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? तो लीनियस को कहा जाता है, लीनियस को कहा जाता है। सिक्स का answer D. Question number seven, कोशिका का अध्ययन कहलाता है। कोशिका का जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है? साइटोलॉजी। तो सेवन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर एट, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये स्लाइडेन एवं स्वान ने। तो एट का answer B. Question number nine, शैवालों का अध्ययन कहलाता है, क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी। तो इसका जो आंसर होगा A. Question number ten, national chemical laboratory कहाँ स्थित है? तो ये पुणे में स्थित है। तो टेन का answer B. Question number eleven, malaria research centre कहाँ है? ये दिल्ली में है। और इस तरह का क्वेश्चन साइंस से ही पूछे जाते हैं, इसको आप लोग अच्छे से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अंगूरों का उत्पादन संबंधित है। अंगूरों का जो उत्पादन होता है वो किससे संबंधित है? तो विटीकल्चर से। तो ट्वेल्व का जो आंसर होगा वो डी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, नेत्र रोग का चिकित्सक कहलाता है, क्या कहलाता है?
तो इसका जो आंसर होगा बी। इसका जो चिकित्सक कहलाता है ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट कहलाता है। तो थर्टीन का answer B. Question number fourteen, veterinary research institute कहाँ स्थित है? ये कहाँ पे है? है। तो इसका जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो किस विज्ञान में किया जाता है? किया जाता है अर्निथोलॉजी में, अर्निथोलॉजी में किया जाता है। तो फिफ्टीन का जो आंसर है वो बी है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये गांधीनगर में स्थित है। तो सिक्सटीन का जो आंसर होगा D. Question number seventeen, Reddy dairy अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये करनाल में है। इस सेवनटीन का answer A. Question number eighteen, virus का अध्ययन कहलाता है, क्या कहलाता है? तो वायरोलॉजी कहलाता है। तो एटीन का answer A. Question number nineteen, Bhabha परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ अवस्थित है? तो ट्राम्बे में। तो नाइनटीन का answer A. Question number twenty, national brain research centre कहाँ है? तो ये गुड़गांव में है। तो ट्वेंटी का answer B. Question number twenty one, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन कहलाता है, क्या कहलाता है? तो पैथोलॉजी। तो ट्वेंटी वन का answer A. Question number twenty two, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा कहलाती है, क्या कहलाती है? एंटेमोलॉजी। तो ट्वेंटी टू का answer A. Question number three, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? लेमा ले लेमार्क एवं ट्रेविनेरस ने किया था। तो ट्वेंटी थ्री का answer B. Question number twenty four, चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो हिप्पोक्रेटस को चिकित्सा शास्त्र का जनक कहा जाता है। तो ट्वेंटी फोर का answer B. Question number twenty number twenty five, tuberculosis research centre कहाँ अवस्थित है? तो ये चेन्नई में स्थित है। तो इसका जो आंसर होगा C. Question number twenty six, centre for advance technology कहाँ स्थित है? तो ये स्थित कहाँ है? इंदौर में। तो इसका answer A. Question number twenty seven, मधुमक्खी पालन संबंधी है, संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, मधुमक्खी पालन संबंधित है, तो ये एपीकल्चर से संबंधित है। तो ट्वेंटी सेवन का answer B.
क्वेश्चन नंबर 28, भूकंपों का अध्ययन कहलाता है। भूकंपों का अध्ययन क्या कहलाता है? सिस्मोलॉजी। तो 28 का answer B. Question number 29, आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो आधुनिक विज्ञान वनस आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक लिनियस को कहा जाता है। तो 29 का answer B. Question number 30, जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो जंतु विज्ञान का जनक अरस्तु को कहा जाता है। तो 30 का answer A. Question number 31, treadmill test कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? ये किससे संबंधित है? तो हृदय से। तो 31 का answer A. Question number 32, Homo sapiens किसका वैज्ञानिक नाम था? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये मनुष्य का, मानव का वैज्ञानिक नाम है। तो इसमें जो आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर 33, सपनों का अध्ययन कहलाता है, क्या कहलाता है? ओनिरोलॉजी। तो इसका जो आंसर होगा, इसका जो आंसर होगा वो सी, ओनिरोलॉजी कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 34, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? ये लखनऊ में अवस्थित है। तो 34 का answer A. Question number 35, फलों का अध्ययन कहलाता है, तो फलों का अध्ययन पोमोलॉजी कहलाता है। तो 35 का answer A. Question number 36, मानव विकास का अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है। तो मानव विकास का अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है। 36 का answer B. Question number 37, osteology किसका अध्ययन है? ये जो है वो किसका अध्ययन है? तो अस्थियों का। तो इसका जो आंसर होगा D. Question number 38, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? ये लखनऊ में अवस्थित है। तो 38 का answer A. Question number 39, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो ये कटक में, और कटक उड़ीसा में आता है। तो 39 का answer C. Question number 40, कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी कहलाता है। कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी कहलाता है। ये प्रैक्टिस सेट 1 और 2 मिला के क्वेश्चन था।
इसको अच्छे से देखिए, इसमें जितना भी क्वेश्चन है सारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन हमको नहीं लगता है कि जो इम्पोर्टेंट नहीं है, सारे क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है और यही क्वेश्चन है जो एग्जाम में साइंस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप इसको अच्छे से देखिए और अगर इस तरह का आना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको किस सब्जेक्ट का प्रैक्टिस सेट चाहिए, मैं उस तरह आप लोग के लिए लाऊंगी। और इस चैनल पे जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जो जो इस वीडियो को देखिएगा उनको लगेगा कि इस वीडियो से हमको थोड़ा सा भी फायदा हो रहा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। Thank you.